दोस्तों ये है Poco M6 Pro 5G device. Poco की तरफ से रिलीज़ किया जाने वाला सबसे सस्ता 5G device है और वैसे भी अगर आप सबसे सस्ता 5G device search करोगे तो यही डिवाइस आपको मिल जाता है। तो हमने भी फ्लिपकार्ट के the big billion days sale से इसको ऑर्डर किया है और आज के इस वीडियो में इसकी unboxing करेंगे। साथ ही साथ आप लोगों को बता दें कि मैंने ये डिवाइस जो है प्राइमरी तौर पे नहीं लिया है, क्योंकि फोर जी डिवाइस अच्छे खासे हैं हमारे पास, तो उसमें जो है इसके द्वारा हम हॉटस्पॉट स्टार्ट करके इंटरनेट यूज़ करने के लिए सबसे सस्ता 5G हमने लिया है। देखेंगे स्पेसिफिकेशंस, फीचर वगैरह कितना सही है कितना गलत है, और रियलमी के 11x device से भी इसकी कंपैरिजन किसी और वीडियो में करके दिखाएंगे और साथ ही साथ आपको जो है टी टू एक्स के साथ भी इसका कंपैरिजन बहुत जल्द ही आने वाला है। तो तीनों डिवाइस चूँकि सस्ता 5G है तो इसलिए हम यहाँ पर इसकी unboxing करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं बॉक्स की। तो यहाँ पर ओपन बॉक्स डिलीवरी हुआ था, इसलिए हमने इसके ओरिजिनल पैकेजिंग को हटा दिया है। ये है डिवाइस का बॉक्स। और चलिए फिलहाल तो बॉक्स के चारों तरफ हम यहाँ पर भ्रमण करते हैं, मतलब चारों तरफ इसके स्पेसिफिकेशंस वगैरह देख लेते हैं। यहाँ पर देख सकते हो आप लोग कि बॉक्स जो है ओपन है, ऑलरेडी सील ब्रोकन किया है कुरियर बॉय ने। और यहाँ पर कुछ स्पेसिफिकेशंस डिवाइस के दिए गए हैं। स्नैपड्रैगन प्रोसेसर यहाँ पर दिया गया है, बड़ी डिस्प्ले है और सेवन पॉइंट टू सेंटीमीटर यानी कि सिक्स पॉइंट सेवन इंच की डिस्प्ले लगी हुई है। पचास मेगापिक्सल का ए आई कैमरा मिल जाता है, आठ एम पी सेल्फी दिया गया है और पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, जिसको चार्ज करने के लिए अठारह वाट की फास्ट चार्जिंग जो है यहाँ पर मिल जाती है। हालांकि अठारह वाट यहाँ पर मेंशन किया गया है, लेकिन बॉक्स में आपको साढ़े बाईस वाट का चार्जर मिल जाता है, ये एक अच्छी बात है। बाकी यहाँ पर एक्सपेंडेबल स्टोरेज भी दिया गया है, बाहर से आप एस डी कार्ड लगा सकते हो। I P fifty three rating है वाटर प्रूफ के लिए और डस्ट प्रोटेक्शन के लिए, तो ये सब चीज़ें यहाँ पर मेंशन की गई है। तो चलिए अब बॉक्स को ओपन करते हैं और बाहर करते हैं इस डिवाइस को। तो सबसे ऊपर में आ, ये पोको का डिवाइस जो है वो रखा गया है, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ डस्ट टाइप से इसमें लग रहा है, डिलीवर ही ऐसे ही कुछ हुआ था। और यहाँ पर ये रहा आपका डिवाइस पूरा पैकेजिंग के साथ है। और इसके रैपर को इससे पहले कि बाहर करें बॉक्स कंटेंट देख लेते हैं। तो बॉक्स में एक और छोटा सा पैकेट, जैसे कि अभी आजकल सारे डिवाइस में मिलते हैं, जिसमें कवर होता है, तो इसमें भी वही कहानी है, इसमें भी कवर है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। कवर यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। चलिए कवर को बाहर करते हैं इस रैपर से और आप लोगों को दिखा देते हैं। ये है कवर, जो कि आजकल आमतौर पे सारे डिवाइस में ऐसे ही देखने को मिलते हैं। तो और यहाँ पर है आपका जो है सिम इजेक्टर टूल। तो ये सब चीज़ें आपने देख ली। और बॉक्स में और अंदर क्या-क्या है, तो ये है साढ़े बाईस वाट का चार्जर, जो कि साढ़े बाईस वाट ऑलरेडी यहाँ पर मेंशन किया गया है। और साढ़े बाईस वाट का चार्जर है, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी को चार्ज करने में कम से कम डेढ़ घंटा तो लगेगा ही। और यहाँ पर जो है U S B cable, type C cable दिया गया है और कुछ है नहीं बॉक्स में। तो चलिए सारे कंटेंट्स को ज्यों का त्यों पैक कर देते हैं। और अब बारी है डिवाइस को रैपर से बाहर करने की।
तो ये है आपका डिवाइस। चलिए इसको बाहर करते हैं रैपर से। फिजिकल ओवरव्यू की बात कर लेते हैं इस डिवाइस की। तो पीछे की तरफ पोको की ब्रांडिंग बहुत बड़ी है, दो कैमरे यहाँ पर दिया गया है, डुअल कैमरा और एक फ्लैश आपको एलईडी वाला मिल जाता है। लेकिन पोको की जो ये ब्रांडिंग है बहुत बड़ा, इतना बड़ा टेक्स्ट लिखना नहीं चाहिए और ये पोको की पुरानी आदत है। तो पीछे की तरफ दो कैमरे हैं। लेफ्ट साइड की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आप लोगों को जो है एसडी कार्ड स्लॉट देखने को मिल जाता है। चलिए अब यहाँ पर सिम इंजेक्टर टूल की मदद से इस एसडी कार्ड स्लॉट को बाहर करते हैं और देख लेते हैं कि क्या कुछ है। एक्सपेंडेबल स्टोरेज तो होने ही चाहिए, इस रेंज में तो आते ही हैं। और यहाँ पर देख सकते हो आप दो सिम कार्ड लगाइए या फिर एक सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड, यानी कि यहाँ पर जो है मेमोरी कार्ड का ऑप्शन आप लोगों को मिल जाता है। नीचे की तरफ यहाँ पर speaker grill, type C port और एक माइक्रोफोन दिया गया है। और यहाँ पर अगर इधर की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर पावर बटन के साथ साथ वॉल्यूम रॉकर और इस पावर बटन में ही लगी है फिंगरप्रिंट सेंसर। और ऊपर की तरफ बात कर लेते हैं तो आईआर ब्लास्टर, रिमोट एसी वगैरह कंट्रोल कर सकते हो और three point five M M audio jack दिया गया है। सामने की तरफ एक आठ मेगापिक्सल का कैमरा है। अब चलिए यहाँ पर डिवाइस को बूट करते हैं और जब तक डिवाइस स्टार्ट होती है फिर देखते हैं इसके कुछ फीचर्स को। चूँकि ये इनिशियल unboxing है तो ज़्यादा फीचर एक्सप्लोर करेंगे नहीं, बस आप लोगों को लुक दिखाने के लिए हमने यहाँ पर इसकी unboxing करी है। और इसकी कीमत की बात कर लेते हैं तो ग्यारह हज़ार से स्टार्ट हो जाता है बेस वेरिएंट। कुछ कार्ड वगैरह और लगाएंगे तो थोड़ा सा कम मिलेगा, लेकिन चार जी बी चौंसठ जी बी मत लीजिएगा, जो बेस वेरिएंट है उससे ऊपर लेंगे तो बेहतर होगी। डिवाइस हमारा स्टार्ट हो रहा है, जल्दी से इसके सेटअप को करते हैं कंप्लीट। तो फाइनली यहाँ पर डिवाइस जो है वो स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पर होम स्क्रीन आप लोग देख सकते हो, डायलर यहाँ पर है। अगर कॉल रिकॉर्डिंग में अनाउंसमेंट होगी तो इसको बंद करने का भी तरीका है, अगर किसी का कॉल आप रिकॉर्ड करते हैं तो। लेकिन ये तो चेक करने के बाद पता चलेगा कि कॉल रिकॉर्डिंग में अनाउंसमेंट होता है या फिर नहीं, क्योंकि रेडमी और पोको के फ़ोन्स हमने पहली बार लिए हैं। बहुत दिन पहले हमने लिया था जब कॉल रिकॉर्डिंग में अनाउंसमेंट आती ही नहीं थी किसी भी फ़ोन में, तब लिया था। तो ये पहला एक्सपीरियंस होगा पोको की तरफ से या फिर रेडमी की तरफ से, एम आई की तरफ से। तो ये है, यहाँ पर ऐप ड्रॉयर देख सकते हो, कुछ फालतू के ऐप्स भी हैं जिसको अनइंस्टॉल किया जा सकता है, कुछ को अनइंस्टॉल नहीं कर सकते हो। कैमरा की बात कर लेते हैं यहाँ पर, तो कैमरा क्वालिटी चेक करते हैं। और यहाँ पर कैमरे की जो क्वालिटी है वो यहाँ पर मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। ये देखिए कलर जो है यहाँ पर एक्यूरेट नहीं आ रहा है, कुछ पंची कलर हमें यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं और यहाँ पर कॉन्ट्रास्ट वगैरह है नहीं, सब कुछ मिसिंग लग रहा है। हालांकि ये डिवाइस पहली बार सेटअप हुआ है और यहाँ पर हमने कुछ नहीं किया इसमें सेटिंग वगैरह, लेकिन कलर्स जो है वो कैमरा के उतना बेहतर नहीं है। ये देखिए यहाँ पर आप देख सकते हो टेबल की कलर भी कुछ मतलब कलर जो है यहाँ पर एक्यूरेट नहीं आ रहा। हो सकता है अपडेट के बाद इसको चेंज किया जाए, लेकिन ये कुछ मेजर इशू नहीं होगा। लेकिन फ़िलहाल तो कैमरे की क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं आ रही है। यहाँ पर फीचर्स वगैरह देख सकते हो, कैमरा ऐप में पचास एम पी मोड है और इसमें भी एक फ़ोटो क्लिक करके देख लेते हैं। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो फिफ्टी एम पी में जूम ज़्यादा होता है फिफ्टी एम पी मोड में। देखिए कैमरा की क्वालिटी की बात करें तो ओके है, बस कलर्स का यहाँ पर और कॉन्ट्रास्ट का फ़र्क है, तो यहाँ पर ये अपडेट के थ्रू ठीक हो सकता है या फिर मैनुअल सेटिंग करेंगे तो। और सेल्फी की बात कर लेते हैं तो सेल्फी कैमरा में यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, ये देखिए कुछ ज़्यादा डिटेल्स तो है नहीं, आठ मेगापिक्सल का कैमरा है तो वैसे में यहाँ पर जो है डिटेल्स थोड़ा सा मिसिंग है, तो ये इशू है यहाँ पर। लेकिन कोई नहीं, आप जो है प्राइस पॉइंट को कंसीडर करेंगे तो यहाँ पर जो है ये डिवाइस बिल्कुल ही सही है, सबसे सस्ता 5G फ़ोन है। और यहाँ पे अगर मैं बात कर देता हूँ इसके कुछ और सेटिंग्स वगैरह की, तो यहाँ पर चलिए हम इसके सेटिंग्स को थोड़ा सा एक्सप्लोर करते हैं। और यहाँ से इधर से करेंगे तो नोटिफिकेशन पैनल और यहाँ से जो है बाकी आइकॉन्स आपको दिखेंगे। सेटिंग्स में आ जाइए यहाँ पे, और ये देखिए सेटिंग्स अबाउट डिवाइस में आ जाते हैं। मी you I fourteen पे रन कर रहा है, एंड्रॉयड थर्टीन है, एंड्रॉयड थर्टीन की अपडेट है इसमें। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सिक्योरिटी अपडेट अगस्त महीने की है। बाकी एंड्रॉयड थर्टीन है तो इसका सीधा मतलब है कि इसमें एंड्रॉयड फोर्टीन की तो अपडेट मिलेंगी ही, फिफ्टीन मिलेंगी कि नहीं इसकी गारंटी नहीं है, क्योंकि जिस रेंज में ये फ़ोन आता है वहाँ पर दो मेजर अपडेट बहुत सारी कंपनियाँ नहीं देती है। लेकिन हो सकता है एंड्रॉयड फिफ्टीन भी आप लोगों को मिल जाए। तो बस ये था यहाँ पर बेसिक स्पेसिफिकेशंस इस डिवाइस की। कैमरा क्वालिटी उतना अच्छा नहीं है लेकिन फिर भी ठीक ठाक है। अपडेट के बाद इसमें सुधार होने चाहिए। और इस फ़ोन से रिलेटेड कोई भी अगर जानकारी आप लोगों को चाहिए तो लिखेंगे कमेंट सेक्शन में। ये थी Poco M six Pro five G की unboxing. इलेवन एक्स के साथ कंपैरिजन बहुत जल्द ही मिलेगी, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को हिट करना मत भूलिए। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, दीजिए इजाज़त, थैंक यू.